I know this is very basic, but दोस्तों मैं देख रही हूँ कि बहुत सारे लोग इस चीज़ को लेके फिर भी स्ट्रगल कर रहे हैं, specially after this lockdown period. अब ट्रेडिशनल एंड एल्डर जनरेशन के लोग अब ये समझ चुके हैं कि डिजिटल जाना कंपलसरी हो चुका है और वो कहीं ना कहीं डिजिटल ट्रांसफॉर्म होना भी चाहते हैं, पर वो स्ट्रगल कर रहे हैं कि शुरुआत कैसे करें और सही तरीके से कैसे करें। सो, उन सभी लोगों के लिए this video is dedicated for you guys. So hi, this is Forum Marfatia Patel. दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स डिजिटाइजेशन। अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर अपना पहला फुटप्रिंट रखना चाहते हो तो Facebook page कैसे क्रिएट करना है, and that is very simple, don't worry. So सबसे पहले दोस्तों ये समझ लेते हैं कि आपके Facebook प्रोफाइल जो हम सबकी होती है पर्सनल प्रोफाइल वो और हमारा Business पेज जहां से हम हमारे Business का प्रमोशन करते हैं, वो दोनों चीजें अलग है। हर एक Business पेज बनाने के लिए Facebook प्रोफाइल के थ्रू ही हम इसे क्रिएट कर सकते हैं। और जैसे कि एक इंसान के Multiple business हो सकते हैं, वैसे ही हमारे खुद के प्रोफाइल के ऊपर से हम Multiple business के पेजेस भी क्रिएट कर सकते हैं। अब आप शायद ये सोच रहे होंगे कि क्यों मैं ये सारी चीजें यहाँ पे इतना डिटेलिंग में और बेसिक से जा रही हूँ। तो let me tell you guys कि यहाँ पे ये इतना जरूरी इसीलिए है क्योंकि हमने बहुत सारी बार देखा है कि लोग अपने Facebook प्रोफाइल के द्वारा जब वो मोबाइल से यूज कर रहे हैं तब कहीं ना कहीं कुछ बटन्स क्लिक करके एक Facebook पेज क्रिएट कर लेते हैं जो हाफली डन या फिर प्रॉपरली मैनेज्ड या प्रॉपरली क्रिएटेड नहीं होता है। एक इमेच्योर पेज और एक प्रॉपरली प्रोफेशनली सेट किया हुआ और क्रिएट किया हुआ Facebook पेज, वो दोनों के परफॉर्मेंस में बहुत ज्यादा फर्क होता है। सो, मैं आपको ये जरूर रेकमेंड करना चाहूंगी दोस्तों कि आप मेरे वीडियो में दिखाए हुए सारे स्टेप्स और सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए प्रॉपर अपना Facebook पेज क्रिएट कीजिए और उसको सेट कीजिए ताकि आपको परफॉर्मेंस में बाद में जाके अच्छा सा रिजल्ट मिले। ऑलराइट, सो लेट्स बिगिन। समझते हैं कि Facebook पेज कैसे क्रिएट करना है। दोस्तों Facebook पेज क्रिएट करने के लिए हमें हमारे प्रोफाइल के ऊपर जाना है, होम पेज के ऊपर। सो, हमारे प्रोफाइल में होम ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद ऊपर ब्लू कलर के मेनू में हमें क्रिएट ऑप्शन दिखेगा। ये क्रिएट ऑप्शन के अंदर क्रिएट पेज करके ऑप्शन है। दोस्तों ये क्रिएट पेज जब हम करेंगे तो सबसे पहले बहुत ही आसान और सिंपल चीज हमें पूछी जाएगी हमारे पेज की टाइप। अब यहाँ पे दोस्तों दो ऑप्शंस है and listen to me very carefully. यहाँ पे ध्यान से आपके पेज की टाइप सिलेक्ट कीजिएगा, बिकॉज जो पेज की टाइप हम सिलेक्ट करेंगे दोस्तों उसी के ऊपर उसका फ्यूचर डिपेंड करेगा कि पेज में फ्यूचर में हमें कौन से ऑप्शंस अवेलेबल होंगे और कौन से ऑप्शंस या फीचर्स अवेलेबल नहीं होंगे। So choose it very carefully. So क्या ध्यान रखना है और कौन सा टाइप सिलेक्ट करना है, अब उसके ऊपर बात करते हैं। दोस्तों पहला यहाँ पे है बिजनेसेस एंड कॉर्पोरेट, यानी कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट बेस्ड Business में हो, सर्विस बेस्ड Business में हो, आप बी टू बी में हो, जहां पे आप अपनी ब्रांड, आप अपनी कंपनी को रिप्रेजेंट करना चाहते हो, उन सभी लोगों के लिए दोस्तों आपको ये first type of page select करना है।
और दूसरा है यहाँ पे कम्युनिटी और पब्लिक फिगर। अगर आप किसी संस्था को, एसोसिएशन को रिप्रेजेंट कर रहे हो, कोई एनजीओ को रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको कम्युनिटी सिलेक्ट करना है। और पब्लिक फिगर यानी कि अगर आप इंडिविजुअल किसी इंसान का पेज बना रहे हो, जैसे कि आर्टिस्ट लोग हो सकते हैं, पॉलिटिशियंस हो सकते हैं, ट्रेनर्स हो सकते हैं, सो ये सारे लोग दोस्तों पब्लिक फिगर का काम करेंगे, या फिर ब्लॉगर्स, इन्फ्लुएंसर्स। तो यहाँ पे दोस्तों हम ये पब्लिक फिगर कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे। सो डिपेंड करता है कि आप क्या रिप्रेजेंट करना चाहते हो, आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या है और आप फ्यूचर में कैसे अपने ब्रांड को रिप्रेजेंट करना चाहते हो। आप इंडिविजुअल अपने खुद का मार्केटिंग करना चाहते हो या अपनी कंपनी का मार्केटिंग करना चाहते हो, ये पहले तय कर लीजिए। अब पेज टाइप जैसे ही सिलेक्ट कर लोगे वैसे ही दोस्तों यहाँ पे हमें एक बेसिक डिटेल्स हमारे पेज के बारे में पूछी जाएगी। हमारे पेज का नाम, डिस्प्ले नेम, हम क्या रखना चाहते हैं। So choose your display name very nicely. आपके Business को रिप्रेजेंट करने वाला और उसकी कैटेगरी को रिप्रेजेंट करने वाला। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं तो Forum Marfatia digital media marketing trainer, या फिर आप संकल्प अगर ब्रांड आपका नाम है, जस्ट एन एग्जांपल, तो संकल्प इंटीरियर डिजाइनिंग हब, या फिर संकल्प साउथ इंडियन रेस्टोरेंट। तो आप ऐसा अपना डिस्प्ले नेम डिजाइन कीजिए। और उसके बाद दोस्तों आपको पूछा जाएगा आपके पेज की कैटेगरी। यहाँ पे आपको आपके Business की कैटेगरी डालनी है। जैसे कि हमारे Business में भी मल्टीपल डिफाइंड होती है कैटेगरीज, यानी कि आप आईटी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हो, आप हार्डवेयर इंडस्ट्री से बिलोंग करते हो, या फिर आपका शोरूम है, या फिर हम फूड और रेस्टोरेंट इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं। So what type of industry you belong to. And जैसे कि अगर मैं पब्लिक फिगर या कम्युनिटी की बात करूं तो आप कौन से टाइप के पब्लिक फिगर हो, कौन से कैटेगरी के, यानी कि आप लाइफ कोच हो, आप कॉमेडियन हो, आप ट्रेनर हो, आप आर्टिस्ट हो, या फिर अगर आपकी कम्युनिटी है तो ये कौन से टाइप की कम्युनिटी है, एक फन कम्युनिटी है या फिर एक फंड रेजर कम्युनिटी है, कौन से टाइप की कम्युनिटी है वो डिपेंड करता है। तो ये सारी चीजें हमें यहाँ पे डालनी है। यहाँ पे हमें इंसर्ट करना है कि हमारे पेज का एड्रेस क्या होगा या फिर हमारे ऑफिस का एड्रेस क्या होगा। हमारी बेसिक डिटेल्स हमारे Business के बारे में टू या थ्री फील्ड्स में ही पूछी जाएगी। It's very simple, so add that और we are set to go. Get started के ऊपर क्लिक करना है एंड वी आर रेडी। और हमारा Business Page Facebook का दोस्तों बन चुका है, इट्स लॉन्च्ड, सो कंग्रेचुलेशंस। अब दोस्तों पेज बनाने के बाद ओके, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, हमारे फाइव स्टेप्स होते हैं जो हमें करने हैं as soon as we create a page. अब ये कौन से फाइव स्टेप्स है उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शूट किया हुआ है, go to my video and check it out that Facebook page create करने के बाद ऐसी कौन सी पांच चीजें हैं जो हमें इमीडिएटली सेट करनी है। So I hope this video will help you to create your Facebook page and set up it very correctly and professionally. अगर आपको ये guidelines या स्टेप करने में कोई भी प्रॉब्लम्स आ रहा है या डाउट क्वेरी क्वेश्चंस है, do let me know in the comment box. I would definitely love to help you guys.
दोस्तों, मैं नेक्स्ट वीडियो शूट करने वाली हूँ अबाउट दैट इंस्टाग्राम के पेज को कैसे सेटअप करना है, कैसे इंस्टाग्राम के ऊपर सही आप Business Page के सेटिंग्स कर सकते हो। So stay tuned for my next video और उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वो बेल का आइकॉन जरूर दबाना पड़ेगा। So do share this video, अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिएगा। So till then bye bye, see you, take care, to grow business, go digital.